Cambridge Senior English Translation by R N Mishra course में आपका स्वागत है। इस कोर्स में हम आपको 255 एक्सरसाइजेज सॉल्व करवाएंगे। अगर आप सभी एक्सरसाइजेज सॉल्व करना चाहते हैं तो 9051378712 में संपर्क करें। इस एक्सरसाइज का एक्सप्लेनेशन वीडियो के लास्ट में दिए जाएंगे। तो आइए करते हैं Exercise 53 of 255। Do it into English. यह एक गाय है। This is a cow. वह एक बैल है। That is an ox. का शॉर्ट फॉर्म होगा that's an ox. आगे देखिए, यह आम है। This is a mango. वह नारंगी है। That is an orange. Short form that's an orange. Next, यह राहुल है। This is Rahul. वह विमल है। That is Vimal. That's Vimal. आगे देखिए, ये कुत्ते हैं। These are dogs. वे बिल्लियां हैं। Those are cats. ये कलमें हैं। Are pens. वे पेंसिलें हैं। Those are pencils. आगे देखिए, ये स्त्रियां हैं। These are women. वे बच्चे हैं। Those are children. यह लड़का नेक है। This boy is gentle. ये लड़के नेक हैं। These boys are gentle.
यह आदमी चोर है। This man is a thief. ये आदमी चोर है। These men are thieves. यह लड़का मेधावी छात्र है। This boy is an intelligent student. आगे देखिए, ये लड़के मेधावी छात्र हैं। These boys are intelligent students. वह बकरी काली है। That goat is black. वे बकरियाँ काली हैं। Those वे बकरियाँ काली हैं। Those goats are black. वह आदमी शिक्षक है। That man is a teacher. Next, वे आदमी शिक्षक हैं। Those men are teachers. ये बच्चे छात्र हैं। These children are students. वे बच्चे भिखारी हैं। Those children are beggars. ये लड़के मेरे भाई हैं। These boys are my brothers. वे लड़कियाँ मेरी बहनें हैं। Those girls are my sisters. वह आदमी मेरा मित्र था। That man was my friend. वे आदमी मेरे मित्र थे। Those men were my friends.
यह वृक्ष हरा भरा था। This tree was lush green. ये वृक्ष हरे भरे थे। These trees are lush green. वह लड़का एक अभियंता बनेगा। That boy will be an engineer. वे लड़के अभियंता बनेंगे। Those boys will be engineers. यह वृक्ष हरा भरा रहेगा। This tree will be lush green. ये वृक्ष हरे भरे रहेंगे। These trees will be lush green. ठीक है, आगे देखिए, सबसे पहले हम लोग वर्ड्स लिखेंगे जो हम लोग यहाँ पे यूज़ किए हैं, फिर मैं आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा। Hints for exercise 53 of 255. स्त्रियां विमेन, बच्चे चिल्ड्रन, नेक जेंटल, चोर थीफ, प्लूरल थीव्स, मेधावी इंटेलिजेंट, भिखारी बेगर, हरा भरा लश ग्रीन, अभियंता इंजीनियर, वृक्ष ट्री। यहाँ पे हम लोग जो कॉन्सेप्ट देखे वो क्या था? Use of this, use of that, use of these, use of those. ठीक है, दिस कब इस्तेमाल होता है? जब हम लोग यह कहते हैं सिंगुलर फॉर्म में, दैट वह सिंगुलर फॉर्म में। ठीक है, हम लोग बहुत सारे एग्जाम्पल यहाँ पे किए हैं। दीज ये प्लूरल फॉर्म में, दोज यहाँ पे वे होगा। ठीक है, इन प्लूरल फॉर्म। ठीक है, आगे देखिए, ऊपर दिए गए शब्द this, that, these and those demonstrative pronouns या एडजेक्टिव्स संकेतवाचक सर्वनाम या विशेषण है। दीज, दिस या दीज से निकटता नियरनेस और दैट या दोज से दूरी डिस्टेंस का बोध होता है। दिस या डैट के साथ सिंगुलर या नाउन या सिंगुलर वर्ब का व्यवहार होता है। दीज या दोज के साथ प्लूरल नाउन या प्लूरल वर्ब का व्यवहार होता है। आप विभिन्न प्रकार के वाक्यों के अंग्रेजी अनुवाद में दिस, दैट, दीज, दोज का व्यवहार देखेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक प्रिंटिंग मिस्टेक था जो मैं ठीक कर दे रहा हूँ। यहाँ पे दोज की जगह वे होगा, ठीक है, वो थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक हो गया था। आइए अब हम लोग कुछ ये कॉन्सेप्ट आप लिख लिए। अब यहाँ पे सेंटेंसेस देखेंगे, आगे भी देखे थे फिर से देखेंगे, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। अफर्मेटिव सेंटेंसेस, सकारात्मक वाक्य, नीचे के वाक्यों को ध्यान से पढ़ें। यह घोड़ा है, दिस इज़ अ हॉर्स। वह हाथी है, that is an elephant, that's an elephant. जहाँ शॉर्ट फॉर्म पॉसिबल होगा वहाँ पे मैं आपको शॉर्ट फॉर्म सारा बताता जाऊँगा। यह दूध है, दिस इज़ मिल्क। वह दही है, that is curd, that's curd. यह अखिलेश है, दिस इज़ अखिलेश। वह निशा है, that is Nisha, that's Nisha. ये बच्चे हैं, दीज आर चिल्ड्रन. वे औरतें हैं, दोज आर वुमेन. यह आदमी लंबा है, दिस मैन इज़ टॉल. ये आदमी लंबे हैं, दीज मेन आर टॉल. वह औरत सुंदर है, दैट वुमेन इज़ ब्यूटीफुल. वे औरतें सुंदर हैं, दोज वुमेन आर ब्यूटीफुल. यह आदमी एक चोर है, this man is a thief. ये आदमी चोर हैं, दीज मेन आर थीव्स. अब कुछ चीज़ें हैं, नोट्स हैं, ये सब अच्छे से लिख लीजिए, आपके काम आएगा। दिस, दैट, दीज या दोज का व्यवहार संकेत करने के लिए होता है। जैसे वह राहुल है का अंग्रेजी अनुवाद he is Rahul, that is Rahul दोनों हो सकता है। दैट इज़ राहुल तब होगा जब राहुल की ओर संकेत कर उसे दिखाना हो। इसी प्रकार वे लड़के हैं का अनुवाद दोज आर बॉयज़ तब होगा जब लड़कों की ओर संकेत कर उन्हें दिखाना हो। प्रथम आठ वाक्यों के अंग्रेजी अनुवाद में दिस, दैट, दीज, दोज का व्यवहार डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन के रूप में हुआ है, जबकि अंतिम छह वाक्यों के अनुवाद में इनका व्यवहार डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव के रूप में हुआ है। डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन के ठीक बाद कोई नाउन नहीं आता है, जबकि डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव के ठीक बाद कोई ना कोई नाउन भी अवश्य आता है। ठीक है, आगे अभी बहुत सारा लेसन्स बाकी है, सब लाइन से करिए। जो भी कॉन्सेप्ट आपका रह जा रहा है वो भी और अच्छे से क्लियर होगा। हर वीडियो को कम से कम दो से तीन बार देखिएगा तो आपको ऑटोमेटिकली सब कुछ याद हो जाएगा। ठीक है।